बहुत सारे स्टूडेंट्स के बहुत सारे सवाल है इस टॉपिक को लेकर के कि सर जी GATE 2025 Exam के लिए APTITUDE कहाँ से पढ़े, सिलेबस क्या है, वेटेज क्या है, कौन सा कोर्स परचेज करे, कितने दिन में ख़त्म करे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कहाँ से प्रैक्टिस करे, ट्रिक्स कहाँ पर मिलेगी, लेवल ऑफ क्वेश्चन क्या होता है इन दी GATE Exam, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में, ठीक है। तो आपके सारे डाउट्स भी क्लियर हो जाएंगे, फिर कोई दिक्कत नहीं होगी। सबसे पहला पॉइंट है सिलेबस। तो सिलेबस मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया है इस वाले वीडियो में, तो ये वीडियो की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा ताकि आपको आइडिया आ जाए कि क्वांट्स के अंदर कौन से टॉपिक्स हैं, रीजनिंग के अंदर कौन से टॉपिक्स हैं और वर्बल एबिलिटी में कौन से टॉपिक्स हैं, ठीक है। तो ये वाला वीडियो आप देख लेना, सिलेबस का पार्ट तो क्लियर हो गया। दूसरा है वेटेज। वेटेज है 15 marks out of 100 marks. आप सोचिए 15 marks out of 100 marks which is 15 percentage of the GATE exam, highest weightage of single subject ever. कोई भी सब्जेक्ट उठा लो, इतना वेटेज किसी का नहीं है। तो याद रखना ये चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। और कुछ टीचर्स आपको कहते हैं इसको तो लास्ट में पढ़ना चाहिए, ये कोई पहले पढ़ने वाली चीज़ थोड़ी ना है, वो एक ट्रैप है। वो एडवाइस सभी स्टूडेंट्स के लिए नहीं होता है, वो सिर्फ टॉपर्स के लिए होता है, ठीक है। बट मेजॉरिटी स्टूडेंट्स को APTITUDE भी अच्छे से करना होता है क्योंकि भूल चुके हैं सारे कंसेप्ट जो बचपन में पढ़े थे, क्योंकि कल जो खाया वो याद नहीं तो बचपन का कैसे याद होगा, I can understand, ठीक है। तो इसको अच्छे से करना है, इसको लाइटली नहीं लेना है। तीसरा पॉइंट है सर कौन सा कोर्स परचेज करें, तो उसके लिए सबसे पहले Shrenik Jain Study Simplified app को डाउनलोड कीजिए। ऐप की लिंक कमेंट सेक्शन में मिल रही होगी। उसके बाद स्टोर सेक्शन में जाना है और APTITUDE टाइप करना है। चार कोर्स आपको दिखाई देंगे, दो इंग्लिश में पढ़ाए गए हैं, that is pure English, no Hindi word is spoken in those courses. So those courses are specially for the South Indian students who like only English और those students who are comfortable in English. फिर वो स्टूडेंट्स हैं जिनको हिंदी इंग्लिश मिक्स चाहिए, उनके लिए ये दो कोर्सेस हैं। देखो ये दो दो कोर्सेज ऐसे जोड़ी में क्यों है, इसमें डिफरेंस क्या है प्रैक्टिस के अंदर और विदाउट प्रैक्टिस में। तो विदाउट प्रैक्टिस के अंदर कॉन्सेप्ट्स है और 60 आवर्स की रिकॉर्डेड क्लासेस है, टेस्ट सीरीज है, नोट्स है, कॉन्सेप्ट्स है, ठीक है, और ट्रिक्स भी बताई गई है। फिर प्रैक्टिस कोर्स के अंदर सिर्फ और सिर्फ पी वाई क्यूज है, यानी previous year questions of GATE and E S E exam, सारे ब्रांच के सारे सवाल करवाए गए हैं इसके अंदर, ट्रिक्स भी, स्टैंडर्ड मेथड भी, सब कुछ उसके अंदर है, ठीक है, ताकि आपको पता रहे कि स्टैंडर्ड अप्रोच में कितना समय लगता है और ट्रिक्स से कितना फास्ट सॉल्व कर सकते हैं। तो ये दो डिफरेंस है, यानी एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बुक का एक कोर्स आप ऐसे मान लो और एक कंसेप्चुअल कोर्स मान लो, ठीक है, सेम इन द इंग्लिश। तो यहाँ पर मैं रिकमेंड करूंगा जो कोर्स है वो 60 आवर्स का है, यानी जो ड्यूरेशन आपको लगेगी वो ऑलमोस्ट 1 मंथ के अंदर APTITUDE हो जाना चाहिए, ये ड्यूरेशन है।
ठीक है जी। जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं वो भी मैंने आपको बता दिया कि कोर्स के माध्यम से करना है वो कर लो, अगर बुक्स प्रेफर करते हो बुक्स कर लो। फिर बुक्स के अंदर दिक्कत क्या होगा, सारे ट्रिक्स कोई भी एक बुक में नहीं है, ठीक है, तो फिर उसमें आपको एक एडिशनल मेहनत करनी पड़ेगी, या फिर आप ये कोर्स के माध्यम से सारे ट्रिक्स एक ही बार में हासिल कर सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया previous year question. Level of question जो GATE एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो मैं तो ऐसे ही कहूँगा कि जो 80% सवाल है वो 80% सवाल ईजी टू मॉडरेट है, और जो 20% सवाल है वो वेरी टफ है। देखो टफ सवाल आते हैं, मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि 100% सवाल जो है बहुत ही ईजी है, नहीं, एक से दो क्वेश्चन अच्छे पूछे जाते हैं जिसमें एक्चुअली ब्रेनस्टॉर्म करना पड़ता है, पर 80% सवाल जो है वो इजी टू मॉडरेट होते हैं। अगर आपके कंसेप्ट क्लियर है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपने सॉल्व किए हैं, तो 80% आप आराम से स्कोर कर लोगे इन दी APTITUDE, ये दावे के साथ मैं कह सकता हूँ, ठीक है। तो याद रखना कि सिलेबस के अंदर भी आप जब कंपेयर करोगे ना कि GATE एग्जाम का सिलेबस, फिर, अ, बैंकिंग का APTITUDE, या फिर, अ, इंटरव्यू के लिए जब आप जाते हो तभी का APTITUDE, प्लेसमेंट्स के लिए APTITUDE, अदर एग्जाम्स के लिए APTITUDE, तो वो अदर एग्जाम्स बैंकिंग और वो सब का APTITUDE डिफरेंट है style compare to the GATE exam का APTITUDE, तो इसको मिक्स मत कर लेना, इसलिए कोई भी रैंडम बुक रेफर मत कर लेना। GATE का जो APTITUDE है वो डिफरेंट है, बार-बार मैं एम्फोसाइज कर रहा हूँ, और उसी हिसाब से ये वाला APTITUDE कोर्स डिज़ाइन किया गया है, ठीक है। तो मुझे लगता है एक क्लैरिटी आपको मिल चुकी है रिगार्डिंग एवरी टॉपिक। बाकी डिटेल में सिलेबस यहाँ पर एक्सप्लेन किया ही गया है। इसके अलावा कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। एंड, uh, APTITUDE की चिंता भी अब खत्म। तो इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स भी ऐसी मैंने एक्सप्लेन किया है प्रीवियस वीडियो में, ताकि आपको पता रहे कि आपके ब्रांच में कौन सा टॉपिक आपको पढ़ना है, कौन सा छोड़ना है, वेटेज क्या है, कहाँ से पढ़ना है, ट्रिक्स कहाँ पर मिलेगी, and so on and so forth. तो वो भी आप रेफर कर सकते हो इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स पढ़ने के लिए, और APTITUDE का भी मैंने बता दिया, ठीक है। So yes, that's it for today.